Hello guys, welcome to my channel. Guys, last class में हमने self balancing system में sectional balancing वाला पार्ट किया था और हमने sectional balancing वाले पार्ट में टोटल डेटर्स अकाउंट बनाना सीखा था और साथ में हमने सेल्स लेजर में जो पर्सनल अकाउंट्स है वो बनाना सीखे थे। इस क्लास में ये जो हमारा पार्ट सेकंड क्लास है, इस पार्ट सेकंड में हम लोग टोटल क्रेडिटर्स के ऊपर काम करेंगे। हम किस तरह से टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट बनाते हैं और किस तरह से sectional balancing system में हम टोटल क्रेडिटर्स के साथ साथ परचेज लेजर को क्रिएट करते हैं। हमने लास्ट क्लास में एक बहुत अच्छी चीज़ सीखी थी, उसको एक छोटा सा रिवाइज कर लेते हैं। हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो लेजर होता है, जो नॉर्मल लेजर है, जो नॉर्मल लेजर बुक है, उस लेजर बुक के हम तीन पार्ट्स कर देते हैं। जो फर्स्ट पार्ट है, एक बना देते हैं हम लोग सेल्स लेजर, एक बना देते हैं हम लोग परचेजेस लेजर, ठीक है, और एक हम बना देते हैं जनरल लेजर, ठीक है। जितने भी पर्सनल अकाउंट्स हैं, पार्टीज के अकाउंट्स हैं, जनरल लेजर बना देते हैं, ठीक है। और जितने भी सेल्स लेजर, जैसे सेल्स लेजर में सारे कस्टमर्स के अकाउंट्स हैं, हमारे जो सारे डेटर्स हैं या कस्टमर्स हैं जिनको हमने क्रेडिट पे माल बेचा है, क्रेडिट पे हमने गुड्स बेचा है, ठीक है। और एक ही हमारे पास परचेजेस लेजर, हमारे सप्लायर्स के अकाउंट्स हैं जिनसे हमने माल परचेज किया, बॉट लेजर, इसको हम बॉट लेजर भी कहते हैं। और एक है हमारे पास जनरल लेजर जिसमें सारे अदर अकाउंट्स आते हैं, जैसे sales account, purchases account, expenses income के सारे अकाउंट्स, असेट्स और लाइबिलिटीज के अकाउंट्स, ये सब जनरल लेजर में आते हैं। सेल्स लेजर में डेटर्स लेजर भी बोल सकते हैं हम इसको, कस्टमर्स के अकाउंट आते हैं, परचेज लेजर में सप्लायर्स के अकाउंट आते हैं। तो हमने लास्ट क्लास में दो क्वेश्चन किए थे, एक तो हमने सेल्स लेजर वाला किया था क्वेश्चन, और साथ ही साथ जनरल लेजर में हमने सीखा था, जनरल लेजर में हम दो मेमोरेंडम अकाउंट्स बनाते हैं। एक मेमोरेंडम अकाउंट होता है हमारा टोटल डेटर्स अकाउंट, जो हमने लास्ट क्लास में सीखा था, टोटल डेटर्स अकाउंट, और एक मेमोरेंडम अकाउंट होता है टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट, ठीक है। ये जो मेमोरेंडम अकाउंट्स है, total debtors and total creditors account, ये जनरल लेजर में इसलिए बनाए जाते हैं जिससे जनरल बैलेंस का एक तो ट्रायल बैलेंस मैच हो सके, और अपार्ट फ्रॉम that हमने जो सेल्स लेजर और परचेज लेजर में इंडिविजुअल पोस्टिंग करी है, हर समय कस्टमर्स और सप्लायर्स के अकाउंट में इंडिविजुअल पोस्टिंग होती है, तो जो हमने इंडिविजुअल पोस्टिंग करी है, क्या वो हमारी इंडिविजुअल पोस्टिंग इंडिविजुअल कस्टमर्स के अकाउंट और इंडिविजुअल सप्लायर्स के अकाउंट का बैलेंस सही है या गलत है, वो हमें चेक मिलता है टोटल क्रेडिटर्स और टोटल डेटर्स अकाउंट से। तो टोटल क्रेडिटर्स और टोटल डेटर्स अकाउंट दोनों ही मेमोरेंडम अकाउंट्स हैं, they are not the part of double entry system, they are just for the purpose of checking, so they are basically memorandum accounts, ठीक है। और ये हमें चेक करके बता देते हैं कि सेल्स लेजर में जो आपने कस्टमर्स के अकाउंट में परचेज एंट्री करी है और परचेजेज लेजर में जो सप्लायर्स के अकाउंट में एंट्री करी है, that entries are correct, ठीक है। तो ये हमने लास्ट क्लास में किया था दोस्तों, ये बेसिक हमने सीखा था लास्ट क्लास में। अब हम परचेज लेजर से रिलेटेड और टोटल क्रेडिटर्स से रिलेटेड हम क्वेश्चन करने वाले हैं, जिसमें हम क्रेडिटर्स वाला पार्ट पूरा कंप्लीट करेंगे। देखो हमारे पास कुछ अच्छे क्वेश्चंस हैं, उन अच्छे क्वेश्चंस को सॉल्व करके हम इस लॉजिक को समझ पाएंगे।
सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन है प्रिपेयर टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट। हमें बनाना टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट। अच्छा, टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट हमने कौन सी बुक में बनाया? जनरल लेजर में। ये मेमोरेंडम अकाउंट है और हमने इसको कहाँ पे बनाया? हमने इसको बनाया जनरल लेजर में, ठीक है। So it is prepared in general ledger. देखो सबसे पहला क्या है, ओपनिंग बैलेंस है क्रेडिटर्स का टोटल 5000, क्रेडिट परचेजेस हमने करी 30,000, पेमेंट टू क्रेडिटर्स है 20,000, डिस्काउंट रिसीव्ड है ten thousand, one thousand, cash purchases 10,000। हालांकि कैश परचेज हमारे कोई काम की नहीं है because cash purchases cash book का पार्ट है, ये क्रेडिटर्स का पार्ट नहीं है। Bills payable withdrawn 1000, purchases returns 2000 और बिल्स पेएबल एक्सेप्टेड 5000। देखो इस ये जो सारा ट्रांजैक्शन है ये सब टोटल ट्रांजैक्शन है दोस्तों। टोटल ट्रांजैक्शन से मतलब ये हमारी बुक्स की टोटल है। जैसे हम बात करें क्रेडिट परचेजेस की, तो परचेज बुक का जो टोटल है, ठीक है, परचेज बुक का जो टोटल आ रहा है वो क्रेडिट परचेजेस है पूरा का पूरा, ये क्रेडिट परचेज वहां से आ रहा है, ठीक है। पेमेंट टू क्रेडिटर्स हमारा कैश बुक से आ रहा है। डिस्काउंट रिसीव्ड हमारा कैश बुक का जो डिस्काउंट रिसीव्ड कॉलम है उस कॉलम के टोटल से आ रहा है। तो जितनी भी जर्नल एंट्रीज, ये जो एंट्रीज आ रही हैं ये सब टोटल से आ रही हैं, किसी न किसी बुक से, जो हमने क्रेडिटर्स के लिए अलग-अलग बुक्स बनाई है, जैसे बिल्स पेएबल बुक, ठीक है, discount received column, purchase return book, purchases book, इन सारी बुक्स की जो टोटल है वो टोटल यहाँ पे आ रही है और उसी से हम टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट बना रहे हैं, ठीक है। अब हम टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट बना लेते हैं फटाफट। We are making creditors account in general ledger. Opening balance of the creditors is 5000, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग opening balance is 5000, to balance brought, sorry it will be by balance brought down because it is credit balance, so it will come to credit side, by balance brought down, it will come 5000. This is opening balance of the creditors 5000. Next is credit purchases. Credit purchase की एंट्री होती है purchase account debit to creditors, तो यहाँ पे लिखेंगे by purchases. By purchases it comes to 30,000. So this is credit purchases. Next is payment to creditors. Creditors account debit to cash या to bank, कुछ भी लिख सकते हैं हम लोग. To cash account, it comes 20,000. This is the payment that we have made to creditors. Next is discount received. This is our income. Creditors account debit to discount received.
it comes 1000। Next is cash purchases. Cash purchases का हमें कोई लेना देना नहीं है because it is cash part. Bills payable withdrawn, ठीक है, बिल्स पेबल विड्रॉन मतलब हमने बिल्स पेबल का पेमेंट कर दिया है, ठीक है। अब जो हमने बिल्स पेबल का पेमेंट किया है उसकी एंट्री का हमें क्रेडिटर से कितना लेना देना है ये हमें सीखना पड़ेगा, क्योंकि बिल्स पेबल जब भी हम, अ, एक्सेप्ट करते हैं तो उसमें क्रेडिटर्स का रूल होता है। अब अगर हमने कोई बिल पेबल विड्रॉ किया है, विड्रॉ करने का मतलब है कि हमने वो बिल पेबल या तो पे करके विड्रॉ किया है या फिर हमने बिल पेबल क्या किया है उसको हमने विड्रॉ ही कर लिया। जो बिल पेबल हमने किसी पार्टी को पहले दिया था अब वो बिल पेबल हमने विड्रॉ कर लिया। तो हमें देखना है इस बिल पेबल विड्रॉन वाला पार्ट क्या होगा। इस पार्ट को हम यहाँ पे एक बार ड्रॉप करके आगे बढ़ते हैं क्योंकि इसकी जर्नल एंट्री हमें चेक करके पोस्ट करनी पड़ेगी। देखो पोस्टिंग कैसे करेंगे जरा हम वैसे सीख लेते हैं कि हम किस तरह से पोस्टिंग करने वाले हैं। देखो, अ, जो बिल पेबल विड्रॉ किया 1000 का, ठीक है, वो बिल पेबल एक्चुअल में हमने पहले क्रेडिटर को बिल पेबल दिया। तो देखो जब भी हम क्रेडिटर को बिल पेबल देते हैं तो हम एंट्री करते हैं क्रेडिटर अकाउंट डेबिट और एक नई लायबिलिटी क्रिएट कर देते हैं बिल्स पेबल, ठीक है। अब हम इसी को लास्ट में वापस सीख रहे हैं कि ये जो बिल पेबल हमने विड्रॉ किया है, ये बिल पेबल हमने विड्रॉ किया तो क्या एंट्री होगी। बिल पेबल वापस डेबिट कर देंगे क्योंकि हमने विड्रॉ कर लिया। हम दो तरह से विड्रॉ कर सकते हैं, या तो हमने पेमेंट कर दिया हो या हमने बिल पेबल को यहाँ पे विड्रॉन बोला है, पेमेंट के बिना बोला है, तो बिल पेबल टू क्रेडिटर वापस से क्रिएट कर देंगे हम क्रेडिटर को, क्रेडिटर हमारी लाइबिलिटी क्रिएट हो जाएगी। तो बिल पेबल यहाँ पे डेबिट हो रहा है विड्रॉ के केस में, तो यहाँ पे हम लिख देंगे by bills payable, it comes withdraw जो अमाउंट है, विड्रॉइंग अमाउंट इज 1000, ठीक है, ये हो गया। अब देखो परचेजेस रिटर्न्स, तो to purchases returns, creditors account debit, to purchases returns. अगर परचेज डेबिट करते हैं तो परचेज रिटर्न्स क्रेडिट होंगे, it comes 2000। Next is bills payable accepted, तो यहाँ पे लिखेंगे to bills payable, creditors account debit to bills payable account, it comes 5000, ठीक है। अब देखो बिल्स पेबल जो हमने एक्सेप्ट किया उसकी ये वाली entry, creditors account debit to bills payable इस वाले पार्ट में, और बिल्स पेबल जो हमने विड्रॉ किया वो ये वाली एंट्री है। अब हमें क्या करना है, अब हमें टोटल करना है कि हमारे पास कितने क्रेडिटर्स का टोटल बैलेंस बचा है। We will see that 36,000 हमारा क्रेडिट टोटल आ रहा है, क्रेडिटर्स का टोटल क्रेडिटर साइड में ज़्यादा होगा और 36,000 ये भी आ गया हमारा। नौ फाइव और टू सेवन, सेवन और वन एट, एट और ट्वेंटी, ट्वेंटी एट, और 36 में से अगर हम 28 माइनस करें तो will get 8,000। This is the balance for total creditors account to balance carried down और बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। अब देखो ये जो टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट है मेमोरेंडम अकाउंट है, बट इसका फायदा ये होगा दोस्तों, देखो ये जो 8000 का टोटल आ रहा है ना, ये 8000 का टोटल हमारे क्रेडिटर्स के इंडिविजुअल बैलेंसेस से मैच करता है। ये मेमोरेंडम अकाउंट है, बट ये जो टोटल है ये हमारे काम का है। कैसे देखो, जैसे मान लीजिए हमने सुरेश को गुड्स बेचे क्रेडिट पे, सुरेश को हमने गुड्स बेचे थे मान लीजिए 3000 के, हमने रमेश सॉरी गुड्स लिए हमने सॉरी रमेश से हमने गुड्स लिए थे 2000 के, ठीक है। और मान लीजिए एक पार्टी हमारी, एक पार्टी हमारा अमित, ठीक है, अमित से हमने गुड्स लिए थे 3000 के। ये देखो ये जो बैलेंसेस है सुरेश, रमेश और अमित, ये इनके इंडिविजुअल बैलेंसेस है। अगर हम इंडिविजुअल बैलेंसेस की बात करें तो 8000 हमारा इंडिविजुअल बैलेंस आ रहा है। जो इंडिविजुअल बैलेंसेस का टोटल है वो 8000 है और हमारा जो टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट है उसका बैलेंस भी 8000 है। इसका मतलब इंडिविजुअल लेवल पे सारे बैलेंसेस मैच होते हैं टोटल क्रेडिटर्स से। इस वजह से हम टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट बनाते हैं। आपके इंडिविजुअल पार्टीज के बैलेंसेस मैच होने चाहिए <clears throat> टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट से। तो ये हमारा हो गया टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट। अब हम नेक्स्ट पार्ट पे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमें क्वेश्चन दे रखा है, from the following balances of various creditors in the purchases ledger on first April 2010 and transactions during April 2010। देखो हमें अप्रैल का डिटेल दे रखा है। हमारे पास कुछ क्रेडिटर्स हैं। पहला क्रेडिटर्स है प्रेम, दूसरा है क्वीन, तीसरा क्रेडिटर है रवि और चौथा क्रेडिटर है संदीप। ये चार क्रेडिटर्स हैं। इनके ओपनिंग बैलेंसेस दे रखे हैं सभी के। देखो ओपनिंग बैलेंसेस हम नोट करते हैं कि उनके बैलेंसेस क्या हैं, क्या है उनकी रेंज। प्रेम का बैलेंस 8000 क्रेडिट, क्वीन का है 10000 क्रेडिट, <clears throat> रवि का है 12000 क्रेडिट और संदीप का बैलेंस है 6000 डेबिट। अब क्या कोई क्रेडिटर का बैलेंस डेबिट आ सकता है, हमें ये देखना है। यस, क्रेडिटर का बैलेंस भी डेबिट आ सकता है अगर हमने किसी क्रेडिटर को एडवांस पेमेंट दे रखा हो। हमारे पास अभी गुड्स आए नहीं है, हमने उसको एक्स्ट्रा पेमेंट दे रखा है, एडवांस पेमेंट दे रखा है, तो इट इज पॉसिबल दैट कि उसका बैलेंस डेबिट हो जाए हमारी बुक्स में। इट इज पॉसिबल, ठीक है। क्रेडिट परचेज करी 20, 40, 60 एंड 80। कैश पे किया हमने 10, 40, 50 एंड 48। <clears throat> परचेज रिटर्न से 2000, 3000, 4000, 5000। Then bills payable 8000, 10000, 12000 and 14000। Then discount received four, four hundred, one thousand, two thousand and 3000। देखो ये इंडिविजुअल पोस्टिंग से सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, परचेज लेजर में जहाँ पे हमारे पार्टीज के अकाउंट हैं, पर्सनल अकाउंट से परचेज लेजर में सारी पोस्टिंग कर देंगे। जैसे सबसे पहले पोस्टिंग हमारी पे-, प्रेम्स लेजर में, प्रेम का ओपनिंग बैलेंस क्या देखो 8000 रुपीज, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे by balance brought down, Prem का ओपनिंग बैलेंस पोस्ट कर देंगे 8000। Then next is purchases, credit purchase कितनी करी हमने प्रेम से 20,000, यहाँ पे लिखेंगे by purchases 20,000। Then next is cash paid, हमने पे-, प्रेम को कैश पे किया तो we will write to cash, it comes 10,000। Then next is purchase returns, तो इट इज 2,000, तो हम लोग एंट्री करेंगे to purchase returns, it comes 2,000। Then bills accepted, हमने बिल एक्सेप्ट किया है तो Prem account debit to bills payable, Prem की जगह बिल्स पेएबल अकाउंट आ जाएगा, इट कम्स 8,000। हमें डिस्काउंट मिला तो creditors account debit to discount received, discount received हमारी इनकम है तो will credit that and will debit the creditor account, तो टू डिस्काउंट रिसीव्ड 400। ये हो गया हमारा। अब हमें इसकी टोटलिंग करके बैलेंसिंग करनी है। सी दिस 28,000 हमारा टोटल है क्रेडिट टोटल, देन इधर भी टोटल क्रेडिट हो जाएगा 28,000, 28 <clears throat> माइनस 8 20, 20 माइनस 10 10, 10 माइनस 2 8 और 8 माइनस 4 7 600, तो it will be to balance carried down 7600, ठीक है, ये हो गया। यहाँ पे लिख देंगे by balance brought down. Exam में नॉर्मली इस तरह से लिखना बहुत ज़रूरी होता है, बैलेंस को कैरी करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इट कम्स 7600। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट लेजर बनाना है क्वीन का। क्वीन की ओपनिंग बैलेंस है 10,000, क्रेडिट परचेज है 40 और कैश पेड है 40। तो यहाँ पे लिखेंगे by balance brought down, it comes 10,000, by purchases 40,000, it comes 40, cash pay किया हमने क्वीन को, तो Queen account debit to cash account, it comes again 40,000। ये हो गया। अब हमारे पास क्वीन का जो डेटा है उसमें है purchase return 3,000, bills accepted 10,000, so to purchases returns 3,000 and to bills payables 10,000। Now next is bills payable हो गया, discount received 1,000, so to discount received वन थाउजेंड, ठीक है, वन थाउजेंड हो गया डिस्काउंट रिसीव्ड। अब हमें टोटल करनी है। देखो हमें यहाँ पे दिख रहा है साफ कि हमारी जो टोटल है वो इस केस में थोड़ी बैलेंस डिफरेंट आने वाले हैं। कैसे देखो, हमारी यहाँ पे डेबिट टोटल ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि हम कैश पे कर चुके हैं फोर्टी, फोर्टी के परचेज के अगेन फोर्टी कैश पे कर दिया, बचा हुआ डेबिट टोटल है, तो forty three, fifty three and fifty four, it comes fifty four thousand. Here also 54,000, and we will write by balance carried down <clears throat> fifty minus fifty-four minus fifty, four thousand. So Queen का बैलेंस हमारी बुक्स में डेबिट आ जाएगा, to balance brought down, it will be debit balance 4,000. ये क्वीन का हो गया। अब हमारे पास है रवि, रवि का क्रेडिट बैलेंस है 12,000 और 60,000 की परचेजेज है और 50,000 का पेमेंट है, तो by balance brought down Ravi के लेजर में it comes 12,000। Then purchase करी हमने 60 की, तो we will write by purchases to Ravi's account, individual account 60,000। ये हो गई हमारी परचेजेस। हमने रवि को पेमेंट किया है 50,000 का पेमेंट किया है और परचेज रिटर्न से 4,000 की, तो to cash 50,000, to cash 50,000, then purchase returns and bills payables, ठीक है, purchase returns is 4,000, bills payable 2,000, so 4,000 and 12,000, sorry 12,000, so two purchase returns and two bills payable 12,000, ये हो गया। लास्ट में हमें डिस्काउंट मिला है रवि से 2,000 का डिस्काउंट है, तो we will write to discount received, so it comes 2,000। अब हमें क्या करना है, टोटल करना है। We will see that credit total is 72,000, credit total is bigger 72,000 and 72,000. Now <clears throat> 72 minus 12, 60, 60 minus 50, uh, 10, 10 minus 4, 6, and 6 minus 4, 6 minus 2 is 4,000. So we will get the balance of 2 balance carried down 4,000, and it is again credit balance by balance brought down 4,000.
ठीक, ये हो गया रवि का अकाउंट। अब हमारे पास लास्ट लेजर बचा है संदीप का। ठीक है, संदीप का डेबिट बैलेंस है 6,000 और 80,000 की परचेजेज है, 48,000 का पेमेंट है। तो संदीप का डेबिट बैलेंस है तो यहाँ पे लिखेंगे हम to Sandeep, sorry to balance brought down, Sandeep ledger to balance brought down 6,000। ये हो गया संदीप का डेबिट बैलेंस। हमने परचेज किया है उससे, अ, 80,000 का परचेज है हमारे पास। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे by purchases to Sandeep 80,000। Now अब संदीप को पेमेंट किया हमने 48 का और परचेज रिटर्न से 5,000, तो यहाँ पे लिख देंगे हम to cash 48,000 and to purchases returns, to purchases returns is 5,000। Next देखते हैं, नेक्स्ट हमारे पास डेटा है bills accepted 14,000 and discount received 3,000. So two bills accepted, so it becomes two bills payables. Two bills payables 40,000, 14,000 and two discount received 3,000. Two discount received 3,000. ये हो गया हमारा संदीप का डेटा। टोटल आ रही है हमारी 80,000। यहाँ पे लिख देंगे हम 80,000. And again on the left hand side, debit side we will write 80,000. Now 80 में से हम सब फिगर माइनस करेंगे। देखो <clears throat> 48 and 6 becomes 54 and 54 and 14 becomes 68. 80 minus 68 comes 12. 12 minus 5 7. 7 minus 3 4,000. Again Sandeep's balance is also 4,000. So it is to balance carried down 4,000. यहाँ पे लिखेंगे by balance brought down 4,000. ये हो गया हमारा संदीप का अकाउंट कंप्लीट। अब देखो, अब हमें जनरल लेजर में टोटल क्रेडिटर अकाउंट बनाना है और टोटल क्रेडिटर अकाउंट बनाने के लिए हमें टोटल्स की जरूरत है, जो टोटल बैलेंसेस है उनकी जरूरत है। देखो कैसे, सी दिस। <clears throat> सबसे पहले जो ओपनिंग बैलेंस है वो जिसका जैसा बैलेंस है हम वैसा ही लिखेंगे क्रेडिटर्स अकाउंट में। मतलब टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट में डेबिट और क्रेडिट दोनों बैलेंस आएगा। देखो क्रेडिट बैलेंस कितना हो रहा है, 8 10 18, 18 और 12 30, और डेबिट बैलेंस है 6। तो हम क्या करेंगे, टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट में लिखेंगे डेबिट बैलेंस लिख देंगे to balance brought down, debit balance for Sandeep is 6000, तो क्रेडिटर्स बैलेंस में भी, क्रेडिटर्स अकाउंट में भी आ जाएगा 6000। यहाँ पे लिखेंगे by balance brought down 30,000 is an opening balance, यहाँ पे लिख देंगे थर्टी थाउजेंड। अब जैसा हमने ओपनिंग में डेबिट और क्रेडिट दोनों लिखा है, अगर क्लोजिंग में भी डेबिट और क्रेडिट आता है तो हमें दोनों को अलग-अलग लिखना पड़ेगा, बिकॉज इंडिविजुअल लेवल पे जैसे क्वींस का लेजर डेबिट है तो क्वींस का लेजर डेबिट है तो वो टोटल क्रेडिटर अकाउंट में भी डेबिट दिखना चाहिए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट इज परचेजेस की बात करते हैं। हमारी परचेजेस हो रही है 20 and 40 60, 60 and 60 120 and 120 and 80, 2 lakhs purchases हमारी 2 लैक्स की टोटल परचेजेस। यहाँ पे हम लिखेंगे बाय परचेजेस 2 लैक्स, ये हो गई बाय परचेजेस 2 लैक्स। अब हमें क्या करना है, परचेज का हो गया टोटल, टोटल कैश पेमेंट देख लेते हैं हम लोग। टोटल पार्टीज ने कैश पेमेंट कितना किया है, cash paid 10,000, 40,000, 10 and 40 50, 50 and 50 1 lakh, 1 lakh forty eight thousand cash payment है। तो यहाँ पे लिख देंगे टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट में creditors account debit to cash account 1,48,000, ये हो गया हमारा पेमेंट। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, कैश का हो गया, बिल्स पेबल्स कितने हैं, परचेज रिटर्न्स कितने हैं वो देख लेते हैं। देखो बिल्स पेबल्स हैं हमारे पास, पहले परचेज रिटर्न्स हैं 2 and 3 4, sorry 2 and 3 5, 5 and 4 9, 9 and 5 is 14,000। तो to purchase returns is 14,000, it will be to purchase returns 14,000। ये हो गया परचेज रिटर्न्स। अब है हमारे पास bills accepted, bills accepted are 8 and 10 18, 18 और 12 30, 30 and 14 44। So it will be to bills payable, it comes 44,000. This is bills payable. Next is last part, discount received. Discount received है 400, 1000, 1400, 14 and 2, uh, th-, 3400, then 3403. It comes 6400. So to discount received 6400. To discount received 6400. अब देखो अगर हम इनका टोटल कर दें तो ठीक है, टोटल हमारा मैचअप हो जाएगा, बट हमारे पास एक क्वीन का जो बैलेंस है वो डेबिट बैलेंस है, तो क्वीन के बैलेंस को हम यहाँ पे पहले ही लिख देंगे by balance carried down, it comes 4000। Queen का बैलेंस डेबिट बैलेंस है। इसके बाद हम टोटलिंग करेंगे, it comes 2,34,000, then 2,34,000, ठीक है, और बैलेंस हम निकाल लेंगे इसका 234। अभी मैं कैलकुलेटर पर कर लेता हूँ इसको। 2,34,000 से हम अब जो बचा हुआ क्रेडिट बैलेंस है वो निकालेंगे। पहले हमने डेबिट बैलेंस को लिख दिया जस्ट बिकॉज हम जानते हैं कि क्वीन का बैलेंस डेबिट है। सो 2,34,000 minus six minus one forty eight minus fourteen thousand minus forty four thousand and minus sixty four hundred. So it comes 15,600। तो to balance carried down 15,600। अब देखो दोनों बैलेंसेस को लिखना है। यहाँ पर डेबिट बैलेंस लिखेंगे to balance brought down, it comes 4,000, and यहाँ पे हम लिखेंगे by balance brought down, this is credit balance 15,600, this is credit balance. So यहाँ पे दो बैलेंसेस आ गए हमारे पास। अब देखो ये जो हमारा टोटल डेटर्स अकाउंट है इसके जो बैलेंसेस हैं क्या इंडिविजुअल बैलेंसेस मैच करते हैं? एक तो मैच करता है, जैसे क्वींस का जो बैलेंस है, क्वींस का बैलेंस डेबिट ही है 4,000। अभी हमने जब लेजर बनाया था क्वींस का तो 4,000 हो गया। संदीप का लेजर 4,000 क्रेडिट, ये संदीप का हो गया, ठीक है। रवि का 4,000 क्रेडिट, 4,000, 4,000, 8,000। क्वींस का बैलेंस 4,000 हमने डेबिट लिख ही दिया, ये क्वींस का बैलेंस है। और ये है हमारा प्रेम का लेजर है 7,600, ठीक है। तो तीनों लेजर हो गए। देखो अब क्रेडिट बैलेंसेस लिख देते हैं। प्रेम का है 7,600, नेक्स्ट इज रवि का है हमारे पास 4,000, Ravi 4,000 and Sandeep is also 4,000। ये संदीप का बैलेंस हो गया। तो 8,000, 8 एंड 7, 15,600। और क्वींस का बैलेंस है डेबिट 4,000। अब आप देखो ये बैलेंसेस मैच हो गए। This is matching with individual balances and this is also matching with individual balances. इसका मतलब हमारा टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट और पार्टीज के इंडिविजुअल बैलेंसेस मैच हो रहे हैं। इट मींस हमारे पास, हमारे पास जो हमने टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट बनाया है, it is a memorandum account in general ledger, these both are matching with. तो यहाँ पे आके हमें प्रूव हो जाता है कि हमारा sectional balancing system में जो भी हमने पोस्टिंग करी है वो सारी की सारी पोस्टिंग हमारी सही है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट बनता है और परचेजेस लेजर या बॉट लेजर में इंडिविजुअल पार्टीज के अकाउंट बनते हैं। I hope you understand them very well. अब हम दोस्तों नेक्स्ट क्लास में कुछ और क्वेश्चंस करेंगे sectional balancing system के ही, उसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे self balancing system. ठीक है दोस्तों, thank you very much, good bye.